जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं। नमस्कार, Capital TV Uttar Pradesh में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह में सबसे पहले बात होगी यूपी बीजेपी के अंदर चल रही खींचतान की। दूसरी खबर एएमयू में फायरिंग से जुड़ी है, तीसरी खबर elvish yadav की और आखिर में बात एक ब्लैकमेलर की। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली खबर में बात यूपी बीजेपी के अंदर चल रही खींचतान की, जहां दिल्ली में पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात के बाद डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya लगातार पार्टी के सहयोगी दलों के नेताओं, मंत्रियों और नेताओं से मिल रहे हैं। इन मुलाकातों को भले ही शिष्टाचार भेंट बताया जा रहा है, लेकिन इसे सरकार और संगठन के बीच शक्ति प्रदर्शन के तौर पर देखा जा रहा है। जहां बीते सोमवार को CM Yogi ने अधिकारियों के साथ आजमगढ़ में समीक्षा बैठक की, उसमें सुभाषपा नेता ओम प्रकाश Rajbhar को भी आमंत्रित किया गया था, लेकिन वो वहां नहीं पहुंचे। लेकिन उसी दिन शाम को डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya से मिलने पहुंच गए। मौर्य ने बकायदा इस मुलाकात की फोटो भी एक्स पर शेयर की। फोटो में दोनों एक नेता एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए मुस्कुराते नजर आ रहे हैं। वहीं इसी के बाद मंगलवार को Keshav Prasad Maurya ने लखनऊ स्थित अपने कैंप कार्यालय में निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और कैबिनेट मंत्री डॉक्टर Sanjay Nisad से मुलाकात की। Sanjay Nisad चुनाव में बीजेपी की हार के लिए बुलडोजर पॉलिटिक्स को जिम्मेदार ठहरा चुके हैं। इसके अलावा Keshav Prasad Maurya आजकल जितने भी नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं, उन सभी की फोटो सोशल मीडिया पर शेयर की जा रही है। इसी बीच Keshav Prasad Maurya ने CM Yogi के विभाग से आरक्षण को लेकर सवाल दागा था। यहां पर विपक्ष के रोल में दिखते हुए उन्होंने अपनी ही सरकार से सवाल पूछा था। उन्होंने संविदा और आउटसोर्सिंग से हुई भर्तियों की रिपोर्ट भी मांगी थी। वो पत्र भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। हालांकि चौदह जुलाई के बाद Keshav Prasad Maurya दिल्ली में बीजेपी के केंद्र नेतृत्व से मिले थे। वो यही समझा गया कि शायद इन दूरियों को कम करने की कोशिश की जा रही, लेकिन इस हफ्ते की सियासी घटनाओं को देखने के बाद कहा जा रहा है कि ये दूरियां घटने के बजाय बढ़ रही हैं। बीजेपी के अंदर खाने और सहयोगी दलों की तरफ से उठ रहे सवालों के बीच हैरानी की बात यह है कि CM Yogi Adityanath कोई भी टिप्पणी कहीं नहीं कर रहे हैं और वो चुपचाप सरकार के कामकाज में जुटे हैं। इन सबको देखते हुए माना जा रहा है कि बीजेपी दस सीटों पर होने जा रहे उपचुनाव तक चुप्पी साधे रहेगी और पार्टी के अंदर और सहयोगियों की तरफ से उठते सवालों के जवाब उपचुनाव के नतीजे तय करेंगे।
अगली खबर एएमयू से है, जहां से एक बार फिर से कैंप में फायरिंग का मामला सामने आया है। फायरिंग की घटना से दहशत फैल गई। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की मेडिकल कॉलोनी में मामूली विवाद के बाद रजिस्ट्रार कार्यालय में तैनात कर्मचारियों के बीच फायरिंग हुई। गोली लगने से दो कर्मचारी घायल हो गए। घायल कर्मचारियों को इलाज के लिए जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया। गोलीबारी की घटना सामने आने के बाद कैंपस में अफरा तफरी का माहौल हो गया। गोली चलते ही आसपास मौजूद सुरक्षाकर्मी चौकन्ने हो गए और हमलावरों को तुरंत धर दबोचा। पुलिस को मामले की जानकारी मिलने के बाद मौके पर बुलाया गया और आगे की जांच की जा रही है। पुलिस अधिकारी फोर्स के साथ मेडिकल कॉलेज में मौजूद हैं। घटना की जानकारी ली जा रही है। आपको बता दें कि पूरी घटना थाना सिविल लाइन क्षेत्र की है। एएमयू के प्रॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद वसीम अली ने कहा कि घायल नदीम और कालीम AMU campus जा रहे थे, तभी हमलावरों ने उन्हें गोली मार दी। कलीम नदीम आपस में भाई हैं। रजिस्ट्रार ऑफिस में दोनों तैनात हैं। हमलावरों के बारे में भी अभी तक पता नहीं चल पाया, लेकिन वो यूनिवर्सिटी के छात्र या कर्मचारी नहीं है। लोगों ने बताया कि पांच राउंड गोली चली है। वारदात के पीछे का मोटिव नहीं पता चला है। हमलावरों से पूछताछ चल रही है। गौरतलब है कि एएमयू से पहले भी ऐसी घटनाएं आ चुकी है। एएमयू समय समय पर विवादों में रहता है। इस साल होली के मौके पर मार्च में यहाँ बवाल हुआ था। होली कार्यक्रम मना रहे छात्रों पर दूसरे गुट ने हमला कर दिया था। कैंपस में होली खेल रहे छात्रों से मारपीट की गई। इसके बाद बड़ी संख्या में छात्र सिविल लाइन थाना पहुंचे और पुलिसकर्मियों का घेराव किया। वहीं पिछले साल सितंबर में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज में फायरिंग का मामला सामने आया था। जानकारी के मुताबिक घटना को अंजाम देने के बाद बदमाश कैंटीन संचालक से हफ्ता मांग रहे थे। जब कैंटीन संचालक ने हफ्ता देने से इनकार कर दिया तो आरोपियों ने वहां फायरिंग कर दी थी। खबरों में आगे बढ़ते हैं। अब बात Youtuber Elvish Yadav की, जो अब फिर से सुर्खियों में बने हैं। Bigg Boss OTT टू जीतने के बाद से वो लाइमलाइट में है, लेकिन कंट्रोवर्सी तब हुई जब उनका नाम कोबरा कांड में आया। वहीं एल्विश से 23 जुलाई को मंगलवार को सांपों के जहर की सप्लाई मामले में 8 घंटे तक पूछताछ हुई। लखनऊ दफ्तर में ईडी ने एल्विश से उनके बैंक खातों, विदेश यात्राओं, आयकर रिटर्न, लग्जरी लाइफस्टाइल के को लेकर सवाल किए, लेकिन एल्विश ने गोलमोल जवाब दिए हैं। कई सवालों पर वो चुप रहे। तथ्यों पर जानकारी न होने की बात कही। माना जा रहा है कि ईडी फिर से elvishyadav को पूछताछ के लिए तलब करेगी, जिसके लिए नोटिस जारी किया जाएगा। चलिए अब उन सवालों के बारे में जानते हैं जो ईडी ने elvishyadav से पूछे हैं। सबसे पहले ईडी ने सवाल किया, सांप कहां से मिले थे, इस नेटवर्क से कौन-कौन जुड़ा हुआ है। इसका elvishyadav ने जवाब नहीं दिया। फिर ईडी ने एल्विश से उनके बैंक खातों, विदेश यात्रा, संपत्ति, आयकर रिटर्न, महंगी गाड़ियों को लेकर पूछताछ की। यूट्यूबर ने सोशल मीडिया को कमाई का जरिया बताया। इसी के साथ ईडी ने सोशल यूट्यूब इंडिया से लिए गए दस्तावेज एल्विश यादव के सामने रखे। लेन देन के बारे में पूछताछ की। ईडी ने एल्विश यादव के करीबी गायक राहुल यादव उर्फ फाजिलपुरिया के गाने में इस्तेमाल किए गए सांप कहां से मंगाए गए हैं, इसकी भी जानकारी। ये भी पूछा गया कि एल्विश की इसमें क्या भूमिका रही, जिस तरह विस्तृत जानकारी देने से मना कर दिया गया। ईडी ने यह भी कहा कि इस गीत में सांप के उपयोग की अनुमति नहीं ली गई थी, फिर ये कहां से लाए गए थे, जिसकी जानकारी एल्विश द्वारा ना होने पर बताया गया। एल्विश के सामने ईडी ने उसके करीबियों की व्हाट्सएप चैट दिखाई, जिसमें वो सांपों के बारे में जिक्र कर रहे हैं। एल्विश का मानना है कि वो नॉर्मल बातचीत है, उसका तस्करी से कोई लेना देना नहीं है। आगे ईडी ने एल्विश से सांप की तस्करी के साथ रेव पार्टी में सॉफ्ट पॉइजन दिए जाने के बारे में भी सवाल किया। इसके जवाब में उन्होंने कहा कि वो इन पार्टियों में जाते हैं, लेकिन वहां पर कैसे इसका इंतजाम किया जाता है नहीं पता। एल्विश से ईडी ने यह भी पूछा कि इस रेव पार्टी की जानकारी और किन-किन लोगों को होती है और वहां पर जो सामान लाए जाते हैं उसका फंड कौन अरेंज करता है। एल्विश का जवाब था कि वो सिर्फ पार्टी में जाते हैं। साथ ही एल्विश यादव द्वारा विदेश यात्रा करने पर उसका खर्च उठाने और विदेश यात्रा का शेड्यूल अरेंज करने वालों की जानकारी भी मांगी गई। एल्विश ने डिटेल में सिर्फ खुद के द्वारा बुक किए गए फ्लाइट के टिकट और होटल की जानकारी दी, बाकी जानकारी नहीं दे सकते ऐसा कहा। इसी के साथ एल्विश यादव से दुबई और हांगकांग से कनेक्शन की भी बात पूछी गई। यहां से साहब क्या क्या कनेक्शन है? जवाब में एल्विश ने बताया कि इन जगहों के बारे में नहीं जानते हैं। ईडी ने मंगलवार सुबह लगभग साढ़े ग्यारह बजे पूछताछ शुरू की। ईडी ने इससे पहले 8 जुलाई को एल्विश को पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन तब एल्विश यादव ने विदेश में होने की जानकारी दी थी। आखिरी खबर कानपुर से है, जहां लड़की के डीप फेक वीडियो से blackmailing का मामला सामने आया है। यहां पार्षद के बेटे ने सिलाई ट्रेनिंग के नाम पर लड़की द्वारा भेजी गई फोटो का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से आपत्तिजनक वीडियो बना लिया। इसके बाद वीडियो को लड़की के मोबाइल पर भेजकर ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। परेशान होकर लड़की ने मामले की शिकायत पुलिस से की। पुलिस ने युवक को गिरफ्तार कर लिया। आपको बता दें कि कानपुर के घाटमपुर टाउन एरिया की रहने वाली लड़की ने अपने एरिया की पार्षद तराना को सिलाई ट्रेनिंग के लिए अपना फोटो भेजा था। लड़की का फोटो पार्षद ने अपने बेटे रिजवान के मोबाइल पर मंगवाया था। कुछ दिनों बाद लड़की के व्हाट्सएप पर एक आपत्तिजनक वीडियो भेजा गया, जिसमें कहा गया कि ये वीडियो वायरल कर दिया जाएगा। वीडियो को डिलीट करने के लिए लड़की से बीस हजार रुपए की मांग की गई। blackmailing से परेशान होकर लड़की ने मामले की जानकारी परिजनों को दी। परिजनों ने घाटमपुर के एसीपी रंजीत कुमार से शिकायत की। इसके बाद पुलिस ने प्लान बनाकर आरोपी रिजवान उर्फ आदिब को लड़की के द्वारा मैसेज भिजवाकर एक जगह पैसे देने के बहाने बुलाया और गिरफ्तार कर लिया। वहीं पुलिस इस मामले की जांच कर रही है कि पार्षद ने क्षेत्र की कई लड़कियों के फोटो सिलाई परीक्षण के लिए मंगाए थे। युवक ने कई अन्य लड़कियों के भी फेक वीडियो तो नहीं बनाए हैं, उसके मोबाइल की फॉरेंसिक जांच कराई जा रही है। चक्रव्यूह में फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।